असलाम अरेकों स्टूडेंट कैसे हैं आप आज हम डिसकस करते हैं चॉम्सका नॉर्मल फॉर्म क्या होती है इसको एक्जेबल समयते हैं बहुत ही इजी बहुत ही अच्छा बहुत ही असान सा टॉपिक है आटोमेटा का अगर आप लोगों ने मेरे प्रिवस लेक्चर नहीं देखे हैं pumping lemma, cfg, regular language क्या होती है, further topics अगर आप लोग नहीं देखें तो देखें, अगले concept ज्यादा अच्छे से समझ जाएंगे, so हम देखते हैं अब चॉंप का normal form क्या होती है, सबसे पहले तो चॉंप का normal form को invent किया था, develop किया था, नॉर्म चॉंप का ने 60s में, अब चॉंप का normal form होती किया है, cfg is in cnf if it contain any of the following condition, देखें कोई भी cfg context free grammar, अगर होगी cnf में चॉंप का normal form है, अगर इसमें से कोई conditions को satisfy करेगी, कंडिशन हमारे पस तीन है, अगर तीनों में से कंडिशन भी satisfy होगी, तो चॉंप का normal form में, जो cfg है, तो चॉंप का normal form में होगा, तो पहली condition क्या हम देखते हैं, पहली condition is start symbol contain null, जो start symbol कोई भी होगा वो null contain करेगा, इन तीनों में से एक भी condition satisfy होगी, तो cfg cnf में होगा, और दूसरा है non-terminal produce terminal, एक non-terminal होगा produce करेगा terminal को, और तीसरी condition जो है, वो है, कि जो non-terminal है produce करेगा दो non-terminal को, so example से समझते हैं कि अगर इन तीनों में से एक भी rule satisfy है, तो cfg किस में होगा, cnf में होगा, so हमारे पास कोई भी grammar given है उसके अंदर, देखें, यह greater than a symbol डाला है, यह arrow है, so पहला है n, उसको replace कर रहे हैं c से, लेकिन मैंने क्या का था, जो non-terminal होगा produce करेगा, terminal, second rule satisfy हो गया, second rule हो गया, satisfy, so, अब देखें, a, replace with bd, हम देखें, non-terminal है, a, non-terminal हम जानते हैं, capital letters हम वो produce कर रहा है, bd, दो non-terminal produce कर रहा है, third condition b satisfy हो गया, और जो start symbol है, s हम ऐसे कहले हैं, अगर s contain कर रहा है, k को, small k है, देखें, आप देखें हैं, small k है, so मैंने कहा था, non-terminal होगा, produce करेगा, terminal को, so, यह second condition b satisfy दुबारा हो रही है, so, अगर इन में से एक भी condition satisfy हो रही है, तो, cfg किस form में होगा, chomps का normal form में होगा, otherwise, यह norm chomps का normal form में नहीं होगा, हम लिख देएंगे, so, अगर आपको इससे later कोई confusion है, so, आप लोग comment box में पूछिए का, stay tuned for next video, take care, allahafiz,